क्या हाल है दोस्तों, मेरा नाम है रूपम एंड आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल में। And finally Royal Enfield Meteor का फाइनल लुक हमें मिल गया है, जो कि 6 नवंबर को लॉन्च होने वाली थी। एंड गड्डी वड्डी ने अपने Instagram हैंडल पे ये पुटअप कर दिया है। और गाड़ी तो माशाल्लाह क्या तो गाड़ी बनाई है, क्या तो सही गाड़ी है, बहुत अच्छे अपडेट्स है। एंड लुक वाइज तो एक नंबर किलिंग है इस गाड़ी का। अगर बात करूँ इवन इसके बैजिंग से लेके, इवन इसकी सिटिंग से लेके, इवन इसके कलरिंग से लेके, अब ये गाड़ी सच में बहुत अच्छी अपडेट कर दी गई। इवन इसका साइलेंसर भी काफ़ी अच्छा अपडेट किया गया है। अभी ये जो इमेजेस है ये मीडिया पर्सन को पहले भेजा जाता है, लेकिन I don't know कैसे ये लीक हो जाता है और ये लीक हो गया है। एंड तो ये चीज़ के बारे में बात करते हैं कि इस गाड़ी में आपको क्या देखने को मिलता है। एक एक करके बात करें, जो इमेज आई है वो टॉप मॉडल की है, जो सुपर नोवा है उसकी है, जिसमें आपको विंडस्क्रीन देखने को मिलता है और ये जे आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। यहाँ पे आपको डबल कैडेट फ्रेम मिलता है जो कि नया है, पहले जो दूसरा यूज होता था यहाँ पे अब नया यूज हुआ है डबल कैडेट फ्रेम। इसमें आपको अगर मैं हेडलाइट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको मिलता है राउंड हेडलाइट जो कि काफ़ी शार्प है और उसमें LED day time running light आपको देखने को मिलता है, जो कि इस गाड़ी के लुक को काफ़ी अच्छी प्रोवाइड करता है। यहाँ पे अगर स्मूथ आपको बॉडी पैनल्स देखने को मिलते हैं एंड सर्कुलर मिरर्स इसमें दिया गया है इस गाड़ी में, जो कि काफ़ी अच्छा है और काफ़ी प्रीमियम लुक इस गाड़ी को प्रोवाइड करता है। अपराइट और टॉल सिटिंग पोस्चर है और टॉल हैंडल बार का सेटअप दिया गया है, जिससे आपकी जो राइडिंग है वो काफ़ी स्मूथ होने वाली है इस गाड़ी में। इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करूँ तो यहाँ पे एनालॉग पार्ट डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन है। एनालॉग में आपको स्पीडोमीटर देखने को मिलता है, बाकी सारा इन्फॉर्मेशन इसमें डिजिटल है। एंड यहाँ पे आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिलती है इस गाड़ी में, जिसमें आप नेविगेशन के थ्रू भी यूज कर सकते हैं ब्लूटूथ से कनेक्ट करके, जो कि अगेन Royal Enfield में काफी अच्छा इंट्रोड्यूस किया है। और ये आपको सारे रेंज में देखने को मिलेगा Royal Enfield की meteor 350 में। यहाँ पे आपको बैक रेस्ट देखने को मिलता है और इसका जो टेल लाइट है वो आपको राउंड शेप में देखने को मिलता है, जो कि इस गाड़ी को थोड़ा रेट्रो फील भी देता है। यहाँ पे आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिलता है, इसमें स्पोक व्हील वाला वेरिएंट आएगा नहीं आएगा अभी भी असमंजस में है, लेकिन आएगा तो ज्यादा अच्छा है। फिलहाल तो इसमें आपको एलॉय व्हील्स देखने को मिलता है, फ्रंट एंड रियर में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है और ये डुअल चैनल एबीएस के साथ आएगी। यहाँ पे आपको जो एग्जॉस्ट देखने को मिलता है वो एल्यूमिनियम एग्जॉस्ट है और डिजाइन काफी अच्छा है दूसरी गाड़ियों के कंपैरिजन में। और इस गाड़ी का साउंड भी काफी अच्छा बोला जा रहा है, बिकॉज इसका जो स्ट्रोक है, गियर स्ट्रोक, वो काफी हाई है, इसलिए इसके जो साइलेंसर का नोट है वो भी काफी हाई आपको देखने को मिलता है। अगर मैं सस्पेंशन सेटअप की बात करूँ तो यहाँ पे 41 mm का आपको फ्रंट टेलीस्कोपिक फोक देखने को मिलता है और रियर में आपको डुअल सस्पेंशन सेटअप देखने को मिलता है, मोनोशॉक सस्पेंशन नहीं है। और वैसे भी Royal Enfield की गाड़ियों में जरूरत भी नहीं है एंड काफी आपको रिलैक्स आपको राइडिंग कंफर्ट देगा इस सस्पेंशन के थ्रू। यहाँ पे आपको स्प्लिट सीट देखने को मिलता है इस गाड़ी में, जो कि इस गाड़ी को लुक काफी अच्छा प्रोवाइड करता है। अब सीधे मुद्दे पे आ जाते हैं इसके इंजन पे। यहाँ पे एयर कूल्ड इंजन है और 349 सीसी का इंजन है, जो कि फ्यूल इंजेक्शन के साथ आएगा, जो कि मैक्स पावर आउटपुट निकालता है 20.2 पीएस की और जो टॉर्क है 27 न्यूटन मीटर का, जो कि एक एनएम कम हो गया है, मतलब न्यूटन मीटर कम हो गया है।
अगर आप थंडरबर्ड 350 से कंपेयर करेंगे इस गाड़ी को तो अपडेटेड गियर बॉक्स इस गाड़ी में देखने को मिलता है और न्यू क्लच देखने को मिलता है, जिससे इस गाड़ी की जो क्लच और गियर रेशियो है, इवन गियर शिफ्टिंग का है, वो काफ़ी स्मूथ हो जाएगी इस गाड़ी में। अभी भी गियर का खुलासा नहीं हुआ है कि इस गाड़ी में कितने गियर होने वाले हैं, लेकिन वी आर एक्सपेक्टिंग कि अगर इसमें छः गियर हो तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अगर पाँच गियर है तो फिर अगेन पुराने जैसी लगेगा हमको। लेकिन हाँ, डिज़ाइन को काफ़ी अच्छा अपडेट किया है, मेरे हिसाब से अब काफ़ी अच्छी टक्कर देने वाली होंडा हाइनस 350 को। आप लोगों का क्या राय है इस गाड़ी से रिलेटेड, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके ऊपर जो भी और अपडेट आएगा मैं आपको बताता जाऊंगा। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आप लोग का सब्सक्राइब करते हो तो काफ़ी हेल्प होती है। लाइक ज़रूर करिए, कोई मैंने एम नहीं रखा, फिर भी अगर हंड्रेड तक कर दो तो थोड़ा तसल्ली मिल जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।